रूस से जंग में यूक्रेन की मदद में अब स्वीडन सामने आ गया है। जी हां, स्वीडन ने मदद का हाथ बढ़ाया है यूक्रेन के लिए। ये एक अहम और अच्छी खबर यूक्रेन के लिए। आज से यूक्रेन को एंटी-टैंक लॉन्चर दिया जाएगा स्वीडन की ओर से। स्वीडन ये सैन्य साजो सामान देगा और यूक्रेन की मदद के लिए स्वीडन ने अपना सिद्धांत बदल दिया है। संजय सोही साहब हमारे साथ बने हुए, संजय जी की प्रतिक्रिया ले लेते हैं। संजय जी, स्वीडन का सामने आना किस तरीके के संकेत देता है, क्योंकि आपके एक सैद्धांतिक मूल होते हैं, उनसे बाहर निकलकर आउट ऑफ the way जाकर यूक्रेन की मदद करना क्या कहता है?
नहीं, बिल्कुल, ये हमेशा न्यूट्रल कंट्री रहा है। जब भी भी युद्ध हुए हैं बड़े बड़े, ये न्यूट्रल रहे हैं। पर जैसा कि आज वहाँ मानवता की त्राही त्राही हो रही है, वहाँ पर जिस प्रकार से एक आम आदमी के ऊपर अटैक हो रहे हैं, जिस प्रकार से रिफ्यूजी जा रहे हैं, और एक छोटे कंट्री के ऊपर जब रशिया का हमला होता है, ये सब देखते हुए उन्होंने एक तरह से ऑन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड कहा है कि यूक्रेन, आपने जंग जारी रखनी है और आग, हमारी हर तरह से हथियारों की सपोर्ट आपके साथ है। जैसा हम देख रहे हैं कि जर्मनी, न्यूजीलैंड और ई यू के बाकी कंट्रीज ने इनको एंटी टैंक जेवलिन और anti aircraft Stinger missile, rifle, bullet proof jacket और बाकी सामान दिया है। इससे ही उनकी लड़ने की क्षमता काफ़ी बड़ी है। जो यूक्रेन की फौज आज वहां पर कड़ा मुकाबला कर रही है, जिस प्रकार से रशिया के एयरक्राफ्ट टैंक्स को नुकसान पहुंच रहा है, उसके पीछे कारण यही है कि उनको जिस प्रकार से भारी मात्रा में सप्लाई मिल रही है। लेकिन मैं ये कहूँगा कि सप्लाई एक अलग बात है, लेकिन लड़ाई करना, जो मैन बिहाइंड the weapon है, हथियार के पीछे जो सोल्जर है, जो उसका इस्तेमाल कर रहा है, उसके अंदर एक जज्बा है। आज वो यूक्रेन की सेना वो जज्बा दिखा रही है, वो देशभक्ति की भावना दिखा रही है। वहाँ के एक नागरिक में वो फीलिंग है कि मैंने देश के लिए लड़ना है। सोल्जर्स की फैमिलीज आ रही हैं, वो वहाँ लड़ाई के लिए रुके हुए हैं। ये सब चीज़ दिखा रही है। इसी वजह से वो कोई ना कोई तरीका ढूंढ रहे हैं कि किस प्रकार से जो हथियार मिले इनको मैं सही तरीके से इस्तेमाल करके रशिया के ऊपर ज्यादा से ज्यादा नुकसान करें।
और ये हौसला और ये जज्बा शायद उनके नेता ने जगाया, क्योंकि जेलेंस्की टिके हुए हैं, जेलेंस्की ने मैदान नहीं छोड़ा है और जेलेंस्की लगातार ये कह रहे हैं कि हम मरते दम तक, आखिरी सांस तक रूस को मुंहतोड़ जवाब देंगे।
बिल्कुल, आप देखिए कि किस प्रकार से अमेरिका ने कहा था जेलेंस्की को कि आप निकल जाओ यहाँ से, उसने कहा मुझे राइट नहीं चाहिए, मुझे हथियार चाहिए। और जब देश का लीडर ऐसे कहता है, आप देखिए अब अशरफ गनी था, अफगानिस्तान से भाग गया था, किस प्रकार से सेना सरेंडर हो गई। ये अगर खुद डटा हुआ कह रहा है मैं कई में खड़ा हूं, मैं, मेरे फैमिली है, मेरे बच्चे यहीं हैं और मैं आखिरी दम तक यहाँ रहूंगा, तो आम जनता के अंदर वो जोश आ जाता है, सेना के अंदर वो जोश आ जाता है। और जब देखते हैं कि हमारे सांसद भी हथियार लेके खड़े हुए, हमारा राष्ट्रपति हमारे साथ खड़ा हुआ है। तो ये चीज एक जज्बे, ये लीडरशिप की बहुत बड़ी क्वालिटी है। ये कहते हैं leading by example, leading from front. आगे से आप लीड कर रहे हैं अपनी सेना को, आगे से आप लीड कर रहे हैं। वो सड़क पर आकर दिखा रहे हैं दुनिया को सोशल मीडिया में कि मैं यहीं हूं, मैं कहीं गया नहीं। झूठे प्रोपेगेंडा में आप मत आए, झूठे जो खबरें हैं उसके ऊपर ना आए। ये चीज उन्होंने, ये नेहा आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लीडरशिप की बहुत बड़ी क्वालिटी दिखाई है उन्होंने।
Major general retired J K Bansal साहब भी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। बंसल जी, देखिए ये पूरा का पूरा जो अब एक तरीके से यूक्रेन के लिए मदद सामने आ रही है, चाहे उसमें अब स्वीडन ने अपना सिद्धांत बदल लिया और तमाम अन्य दूसरे देश भी हैं जिन्होंने इसी तरह की कार्रवाई की है, क्या इसे हम माने बेटर लेट then never? क्योंकि अगर यही आ, उन्हें मदद पहले मुहैया कराई जाती तो शायद ये स्वरूप इस वक्त कुछ अलग होता जंग का।
ये स्वरूप अलग हो सकता था, लेकिन सब लोग बड़े कॉशियसली प्ले कर रहे थे। वो नहीं चाहते थे रशिया से कोई दुश्मनी लेना, लेकिन रशिया के रुख को देखते हुए, पुतिन के आक्रामक रुख को देखते हुए वो सब घबरा गए हैं। स्वीडन कोई मानवता के अधिकार पर ही सिर्फ नहीं आ रहा है, वो ये सोच रहा है कि वो भी अभी नाटो में मिलना चाहता है कि आज जो हाल यूक्रेन का है कल को रशिया हमारा करेगा। स्वीडन ही नहीं बल्कि फिनलैंड भी इस चीज़ को कह रहा है और इन दोनों देश को रशिया ने धमकाया है कि अगर आप ऐसा करोगे तो पुतिन कहता है कि आपको अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए। आप देखेंगे शुरू शुरू में जर्मनी बहुत रिलक्टेंट था, अपने उन्होंने सिर्फ पाँच सौ हेलमेट या पाँच हज़ार हेलमेट भेज दिए थे, क्योंकि उनका बड़ा बिजनेस था, उनकी दो पाइपलाइन थी, नोड टू थी, तो नोड टू को देखते हुए वो नहीं चाहते थे कि रशिया के साथ उनका कोई झगड़ा हो। लेकिन जब उन्होंने देखा कि अगर मैं इसमें शामिल नहीं होता, आज रशिया यूक्रेन के ऊपर हावी है, कल वो मेरे को अटैक करेगा, तो वो इसमें शामिल हो गए। और शामिल होने के साथ साथ उन्होंने अभी जो है एंटी एंटी टैंक मिसाइल भेज दी हैं और बहुत सारा जो है सामान वो दे रहे हैं इधर। तो वो उसका कारण ये है कि सब ये इकट्ठे हो रहे हैं नाटो देश अपने अपने आप को बचाने के लिए, अकेलों को तो निगल जाएगा पुतिन, तो इसलिए वो सब अपने इकट्ठे हो गए हैं और नाटो एक अभी दोबारा रिवाइव हो गया है। और अब रशिया के लिए बड़ा मुश्किल है, क्योंकि पहले वार्सा पैक्ट के अंदर में कुछ जो पूर्वी यूरोप के देश थे, पोलैंड वगैरह, वो उनके साथ में थे। अब तो सारा यूरोप जो सत्ताईस या तीस कंट्री हैं वो इकट्ठे होकर के एक रशिया को और पुतिन को टफ फ्रंट देंगे और ये एक कोल्ड वार की दोबारा स्थिति शुरू हो जाएगी। और पुतिन ने ये एक फालतू की प्रॉब्लम क्रिएट की है।